नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
सीएम योगी मोदी सरकार के कार्यकाल के 9 साल पूरे होने पर अयोध्या पहुंचे। गुरुवार को भरत कुंड पर जनसभा को संबोधित करते हुए कहा, राम मंदिर का निर्माण तेजी से हो रहा है। पीएम नरेंद्र मोदी जनवरी में राम मंदिर का उद्घाटन करेंगे। ये दिन उत्सव की तरह मनाया जाएगा। 21 लाख दीप जलाए जाएंगे। अयोध्या का वैभव दुनिया देखेगी। सीएम योगी ने कहा, पहले गुप्तार घाट और सूरज कुंड जर्जर था। कल मैंने दौरा किया, हमने यहाँ निर्माण कराए हैं। 3 महीने से गुप्तार घाट कितने लोग गए हैं? 6 साल पहले वो वीरान पड़ा हुआ था। अब जाकर देखिए कितना बढ़िया बन चुका है। ये नई अयोध्या है। हम अयोध्या को दुनिया की सबसे सुंदर नगरी बनाएंगे। सीएम ने कहा, एक बार फिर त्रेता युग की तरह हम चल पड़े हैं। अयोध्या को देखकर त्रेता युग की याद आएगी। अगले वर्ष हमारे श्री राम आने वाले हैं, अपने घर महल में विराजमान होने वाले हैं। इसकी तैयारी दीपोत्सव के साथ प्रारंभ होनी चाहिए, जैसे वैश्विक मंच पर भारत की प्रतिष्ठा बढ़ी है। उन्होंने कहा, एयरपोर्ट पर एक साथ कई विमान उतर सकेंगे। यहाँ इंटरनेशनल फ्लाइट लैंड करेगी। किसी बड़े उद्देश्य के लिए शुरुआत में कुछ कठिनाइयां तो झेलनी पड़ती है। अगले 4-6 महीने में अयोध्या की सड़कें दिल्ली की राजपथ सी लगेगी। यहाँ मुख्य रेलवे स्टेशन का विकास हो रहा है। सूर्यकुंड व भरतकुंड में भी रेलवे विकास के कार्य शुरू हो रहे हैं। 21 जून को योग महोत्सव का कार्यक्रम होगा। हमें इनसे जुड़ना चाहिए। योगी ने कहा, अयोध्या में लोग देश दुनिया से आएंगे। जिसने अयोध्या में जन्म नहीं लिया वो पछता रहा होगा। राम अब अपने घर में आने वाले हैं, अपने मंदिर में आने वाले हैं। उनकी तैयारी उत्सव के रूप में होनी चाहिए। हमारी सरकार ने जो कहा वो करके दिखाया। अब अयोध्या के साथ कोई अन्याय नहीं कर सकता। उन्होंने कहा, राम के बिना हमारा जीवन अधूरा माना जाता है। जिस रूप में प्रभु राम को पूजा है, भक्ति की है, वो साकार रूप में हम सबके सामने रामलला के रूप में मंदिर निर्माण के साथ विराजमान होकर दर्शन देंगे। उन्होंने कहा, अयोध्या में 32,000 करोड़ की परियोजनाओं पर काम चल रहा है। अभी और प्रोजेक्ट हम देने जा रहे हैं। अयोध्या के विकास में फंड की कमी नहीं आएगी।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।